देशबर के इंद्राज़ों में होगी बारिस और ब्रफबारी 12 माई की दोरान जमु कसमी लद्दाक गिलगीती बालिस्तान मुझपराबाद हिमाचल परदे सुत्रागन में गरज बिजली की जमक के साथ ते जमाई 40-50 किलो मेटर परती की गंटे की रबतार से लेकर चल सकती हैं इसी दोरान कुछ इतानों पर ओले भी गिर सकते हैं हलकी से मदें बारिस तो कहीं कहीं पर भारी बारिस भी देखने को मिल सकती है जमकस्मी लद्दाक गिलगेत बालिस्तान मुझपराबाद में अलग अलगिस्तानों पर 12 माई को भारी वर्षा होने की भी संभावना है 50-60 किलो मेटर परती की गंटे की रबतार के साथ आंधी भी चल सकती है 12 माई को भारिस की गतिवीदियां पंजाब, हरियाना, राजस्तान, दिल्ली, उतरपर्देश, मदेपर्देश, इन राजयों में गरद और चमा के साथ हलकी से मादें बारिस, धूलबरी, आंधी भी चल सकती है तो कहीं कहीं पर ओले भी गिर सकते हैं राजस्तान राजये में भी पस्तमिक शुब सेकरी है, जिसकी परबाव से तीवर मेग गरजन, बारिस की गतिवीदियां देखने को मिल सकती है बिकानिर जेपूर, अजमिर भटपूर, कोटाव जोदपूर संभा के कुछ बागों में सामय रात्री के दोरान, हलकी से मदें बारिस तो कहीं कहीं पर धूलबरी आंधी भी चल सकती है ओलावश्टी और वजरपात होने की संभावना है मौसम इभा के अन्मान के मुताबिक 14 माई के आसपास दक्षनी बस्मी बंगाल के खाड़ी के उपर हाओं में प्रिसंचरन बनेगा और जिसकी प्रबाव एक बार फिर से दक्षनी बार्ची लेगर के मदेभारत तक बारिस की गति वीदियां बढ़ सकती है उत्रपरदेश राजे में भी वदल्या मौसम का मिजाज कहीं इलाकों में होगी बारिस मौसम इभा के इनमान की मुदाबिक इन जिलों में बारिस का अलरेट राजे में मिर्जापूर, चंदोली, संत्रविदास नगर, वारणासी, जोनपूर और मउव जिले में बादल गरजेंगे आंधी भी चल सकती है साथी, बलिया, संतकभी, नगर, बस्ती, देवरिया, गोरिकपूर, कुशी नगर, महराज, गन, सिदार, नगर, गोंडा, जिले में भी बादल गरजनी, आंधी चलने की संभावना है इसके अलावा स्रावस्ती, बल्दामपूर, बहराई, सितापूर, हर्दोई, हरुकावार, लखेंपूर, खीरी, कन्नोज, कानपूर, देहात, नगर, सहरनपूर, सामली, मुझाफरपूर में भी आंधी चलने की संभावना है साथी इंजीलों में बारिस होने की भी संभावना है बारिस की अगतिविदियां 12 माई को बिहार, कोकेन और गोवा, गुजरात, छेतर, विधर, मदि महराष्ट, मराठ, वडा, 36, गडोडीशा, तिठी आंधर परदेश, येनव, राहिल, सिमा, तेलेंगाना, तमिलनाडू, पुदुचेरी, क्रायकल, केरिल और माहे, उतर और जरूर करें